हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए अपनी आखिरी रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर जबरदस्त अटैक किया। मोदी ने कांग्रेस पर पीओके और आर्टिकल 370 को लेकर पाकिस्तान के एजेंडे पर चलने का आरोप भी लगाया। मोदी ने कहा कि कांग्रेस के नेता पीओके के बारे में कुछ नहीं बोलते, लेकिन आर्टिकल 370 की वापसी की बात करते हैं। मोदी ने कहा कि आज कांग्रेस के नेता फौजियों के मुद्दे पर सियासत करते हैं, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने वन रैंक वन पेंशन लागू नहीं की। राहुल गांधी ने आज इशारों इशारों में ये माना कि हरियाणा कांग्रेस में गुटबाजी है। बहादुरगढ़ की रैली में राहुल ने कहा कि कभी कभी कांग्रेस के शेर आपस में लड़ जाते हैं, ऐसे में ये उनका काम है कि आपस में लड़ने वाले कांग्रेस के इन शेरों को एक साथ लाया जाए। इसके बाद राहुल अपने पुराने सुर में आए, देश को अंबानी और अडानी के हाथ बेचने का आरोप लगाया। राहुल ने कहा कि हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनी तो जवान और किसानों को राहत पहुंचाई जाएगी। जम्मू कश्मीर में आज आखिरी फेज की वोटिंग हो रही है। आज 40 सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं, जिसमें 24 सीट जम्मू और 16 सीट कश्मीर रीजन में है। वोटिंग को लेकर काफी उत्साह दिख रहा है। खास बात यह है कि कई समुदाय ऐसे हैं जिन्हें पहली बार वोट डालने का अधिकार मिला है। पाकिस्तान से आए रिफ्यूजी हों, वाल्मीकि समुदाय के लोग हों या फिर गोरखा समाज के लोग, इन समुदायों के लोगों को पहली बार वोट डालने का मौका मिल रहा है। शाम पांच बजे तक पैंसठ फीसदी से ज्यादा मतदान की खबर है। अतिक्रमण पर बुलडोजर एक्शन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने ऑर्डर को और क्लियर किया। कोर्ट ने कहा सड़कों से अवैध अतिक्रमण हटना चाहिए, फिर चाहे मंदिर हो या मस्जिद या फिर दरगाह, अगर ये अवैध है तो इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। कोर्ट ने जोर देकर कहा कि निर्देश सभी नागरिकों के लिए होंगे, चाहे उनका धर्म कुछ भी हो। कोर्ट ने कहा कि अगर ये धार्मिक स्थल सार्वजनिक सड़क, फुटपाथ या रेलवे लाइन क्षेत्र पर है तो इसे हटाया जाना चाहिए। सार्वजनिक सुरक्षा सबसे ऊपर है। पंजाब के फिरोजपुर में पंचायती चुनाव की वजह से कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। ईंट पत्थर चले और फायरिंग भी हुई। संघर्ष में जीरा से कांग्रेस के पूर्व विधायक कुलबीर सिंह जख्मी हो गए। पुलिस की तरफ से भीड़ को कंट्रोल करने के लिए हवाई फायर भी किया गया। हंगामा तब शुरू हुआ जब कुलबीर सिंह अपने समर्थकों के साथ नॉमिनेशन के लिए जा रहे थे, तभी आम आदमी पार्टी के लोगों ने हमला कर दिया। बाढ़ से परेशान बिहार को फिलहाल राहत मिलती नहीं दिख रही। बिहार के 16 जिलों के करीब 9 लाख लोग बाढ़ का सामना कर रहे हैं। रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए एयरफोर्स की भी मदद ली गई है। आज इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर से फूड पैकेट्स वितरित किए गए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी बाढ़ प्रभावित इलाकों का एरियल सर्वे किया। प्रियंका गांधी ने भी ट्वीट कर बाढ़ के संकट पर शोक जताया। प्रियंका ने कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं से बाढ़ पीड़ितों की हर मुमकिन मदद की अपील की।